तो कूलेंट में पानी मिक्स नहीं करने से क्या होगा, ये तो ऑलरेडी मैं आपको एक वीडियो में बता चुका हूँ और उस वीडियो को आपने बहुत बहुत प्यार दिया था, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। उस वीडियो में कुछ डाउट्स रह गए थे और काफ़ी कमेंट्स आए थे मुझे और काफ़ी कमेंट्स में वो डाउट पूछे गए थे कि चलो ये तो बता दिया आपने कि पानी मिक्स नहीं करने से क्या होगा, पर ये नहीं बताया कि पानी मिक्स कितना करना है। तो आज आपको मैं सिंपल सी भाषा में बताने वाला हूँ, एकदम प्योर देसी भाषा में बताऊँगा और एकदम करेक्ट इन्फॉर्मेशन है ये, आप कहीं पे जाके वेरीफाई भी कर सकते हैं। जो कूलेंट की रेशो रहती है, अच्छा याद रखिएगा एक चीज, उस वीडियो में भी कंफ्यूजन हुआ था तो इस वीडियो में कंफ्यूजन क्रिएट मत करिएगा। कूलेंट जब मैं आज बात कर रहा हूं पानी मिक्स करने की, तब मैं बात कर रहा हूं सिंपल और सिंपल कंसंट्रेट कूलेंट की। कंसंट्रेट मैं यहां पे बोलूं तो जो बिल्कुल एकदम बिना पानी मिक्स किए हुए आता है। दो तरह के कूलेंट आते हैं मार्केट में, एक कंसंट्रेट आता है और एक प्री मिक्स आता है। प्री मिक्स में पानी मिलाने की जरूरत नहीं होती, उसको सिंपली आप अपना डाल सकते हैं गाड़ी के रेडिएटर में और फिल कर सकते हैं, मतलब कूलेंट फिल कर सकते हैं। बट जो प्रीमिक्स नहीं होता है, मतलब जो कंसंट्रेट होता है, उसमें पानी मिलाने की हंड्रेड परसेंट जरूरत होती है। और इंडियन मार्केट में मैक्सिमम लोग जो है वो कंसंट्रेट ही यूज करते हैं, क्योंकि प्रीमिक्स जो होता है वो बहुत महंगा आता है। तो यहाँ पे बात कर रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ कंसंट्रेट की। तो और दूसरी मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे जिस टाइम पे आप अपनी गाड़ी में कूलेंट चेंज करते हैं, याद रखिएगा जिस टाइम पे भी आप कूलेंट रिप्लेस करते हैं, टॉपअप की मैं यहाँ बात नहीं कर रहा हूँ, टॉपअप के लिए एक आपको अलग से वीडियो दूंगा मैं कि जब जिस टाइम पे कूलेंट थोड़ा बहुत कम हो जाता है तब किस तरह से ऐड करना है, पानी मिलाना है या कूलेंट मिलाना है, उसके लिए अलग से बात करेंगे। तो जब भी आपको गाड़ी में कूलेंट रिप्लेस करना है जिस टाइम पे, यहाँ पे तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है। आपके जो गाड़ी का मैन्युफैक्चरर है उसने क्या रिकमेंडेशन दी है, पहली चीज। मान लो आपको रिकमेंडेशन नहीं पता है, फिर मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। दूसरी चीज, जो आपका कूलेंट आप यूज कर रहे हैं, जो कंसंट्रेट आप उठा के लाए हैं किसी भी कंपनी का, लेट इट सपोज बॉश का है आपके पास में, रुथ का है, या फिर आपके पास में कैस्ट्रॉल का है, किसी भी का भी कंपनी का जो, या फिर आप मैं जो गोल्डन क्रूजर का है, तो उस मैन्युफैक्चरर ने, मतलब कूलेंट के मैन्युफैक्चरर ने क्या रिकमेंडेशन दी है, कूलेंट के डब्बे के ऊपर में लिखा रहता है कि कितना पानी मिलाना है या पानी मिलाने की जरूरत है या नहीं है, वो भी लिखा रहता है। मान लो वो भी नहीं लिखा है, तीनों चीजें नहीं लिखी हैं, मतलब कुछ भी नहीं लिखा है वहां पे, फिर आपको जो फॉर्मूला है ये यूज करना है। और जो मैन्युफैक्चरर है वो भी यही फॉर्मूला यूज करता है, जो कूलेंट का मैन्युफैक्चरर है वो भी यही फॉर्मूला यूज करता है, और आपको भी यही यूज करना है, क्योंकि कूलेंट जो होता है वो इथाइलिन ग्लाइकोल बेस्ड सारे प्रोडक्ट रहते हैं ये, और उसमें जो पानी मिलाने की जो <clears throat> कहानी है वो सबकी सेम है। यहाँ पे दो टेम्परेचर आपको याद रखने हैं। पहला टेम्परेचर है माइनस सोलह डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक, पहला टेम्परेचर हो गया माइनस सोलह, और दूसरा हो गया माइनस थर्टी सिक्स। ये दो टेम्परेचर पे ही इसकी जो रेशो है वो डिसाइड की जाती है। तो अगर तो आपके शहर में या फिर जहां भी आप रहते हैं माइनस छत्तीस डिग्री से टेम्परेचर नीचे जाता है या माइनस छत्तीस तक जाता है, तब आपको जो कूलेंट के साथ में पानी की रेशो रखनी है, मतलब कंसंट्रेट के साथ में जो पानी मिलाना है उसकी रेशो है 50-50, 50% पानी और 50% कंसंट्रेट कूलेंट, ये है रिकमेंडेड। कुछ लोग जो है वो 60% कूलेंट तक भी यूज करते हैं, मतलब 40% पानी और 60% कूलेंट, बट इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप टुंड्रा में रहते हैं और 70% कूलेंट मिला देंगे और 30% पानी मिलाएंगे, ऐसा नहीं करना है। तो मैक्सिमम जो है वो 50-50 इतना एकदम रेशो सही रहती है। जैसे let us suppose आप लेह में रहते हैं, लद्दाख में रहते हैं, खरदुंगला में रहते हैं, ऊपर इस इन एरियाज में रहते हैं, तो वहां पे आपको ये रेशो सही रहेगी क्योंकि वहां पे इतना टेम्परेचर जाता है। हालांकि अगर आप जम्मू में रहते हैं तब इतना टेम्परेचर नहीं जाता, माइनस सोलह तक भी जम्मू में नहीं जाता, श्रीनगर में भले ही जाता होगा। तो आपको रेशो रखनी है 50-50। अगर आपके शहर में टेम्परेचर जाता है माइनस थर्टी सिक्स डिग्री सेंटीग्रेड तक, और अगर उसकी लिमिट मैक्सिमम माइनस सोलह है, कि मतलब आप मान लो कि मैक्सिमम हो सकता है कि माइनस सोलह तक अगर आपके शहर में जाता है, या फिर इससे ऊपर जीरो भी मान लेंगे, एक भी मान लेंगे, दो तीन, इसके ऊपर में जितना भी हो जाएगा, माइनस सोलह से ऊपर जितना भी रहेगा, उस केस में जो रेशो रहेगी वो रहेगी सेवेंटी इस टू थर्टी की, सत्तर परसेंट पानी, तीस परसेंट कूलेंट। मतलब मेरा कहने का सिंपल ये है, यहां पे ध्यान रखिएगा, तीस परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। कंसंट्रेट जो कूलेंट है उसकी क्वांटिटी तीस परसेंट से कम नहीं जानी चाहिए और साठ परसेंट से अधिक नहीं होनी चाहिए। आप चाहे किसी भी टेम्परेचर में रहो, चाहे आप राजस्थान में रहो, चाहे आप जे एंड के में रहो, आपके जो कूलेंट की जो कंसंट्रेट की मात्रा है वो तीस परसेंट से नीचे नहीं जानी चाहिए किसी भी सूरत में। मतलब आपको ऐसा नहीं करना है कि दस परसेंट कूलेंट हो, मतलब एक लीटर कूलेंट डाला है आपने और दस लीटर पानी डाल दिया, ऐसा नहीं करना है। मिनिमम थर्टी परसेंट कूलेंट रखना ही रखना है उसमें जब भी आप मिक्सचर बनाएंगे उसका, और मैक्सिमम उसकी जो लिमिट है वो साठ परसेंट। पर यहाँ पे एट अ जर्नल, आपने गोरे लोग देखे होंगे, वो बोलते भी हैं इसको फिफ्टी फिफ्टी भी बोलते हैं वो लोग। <clears throat> एट अ जर्नल अगर आपको नहीं पता है कि आपका टेम्परेचर जो है वो कितना जा सकता है, आप किस टेम्परेचर में जा सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आप लद्दाख में नहीं रहते तो वहां पे जाएंगे नहीं, वहां पे जाने का मौका भी मिलेगा आपको, और ऊपर वाला करे यार सही में जाए, मजा आएगा। तो एट ए जर्नल जब हम उठा के देखते हैं तब ये माना जाता है मैन्युफैक्चरर की तरफ से भी, चाहे व्हीकल मैन्युफैक्चरर हो चाहे वो कूलेंट का मैन्युफैक्चरर हो, कि 50-50 की रेशो एट ए जर्नल जब आपको कुछ भी पता नहीं है तब एकदम सही रहती है। 50% कूलेंट और 50% पानी, इससे अधिक मत मिलाइए, क्योंकि अगर आप हिंदुस्तान में रहते हैं, मैं हिंदी में वीडियो बना रहा हूं तो मैक्सिमम सी जाहिर सी बात है आप इन्हीं देशों में रहते हैं अगल बगल के हमारे में, हम तो यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो माइनस छत्तीस तक तो नहीं जाता है, बहुत ही कम चांसेस हैं कि जाएगा कभी। तो एट ए जर्नल अगर देखा जाए तो हमारी कंट्री में जो एक रेशो है पचास पचास की आपके लिए सही है, कोई नुकसानदेह नहीं है, पर तीस परसेंट से कम नहीं करना है, ये आपको ध्यान रखना है। तो आशा करता हूं एक छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।